हालो फ्रेंड कैसे हैं आप सभी लोग उम्मिद करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे मौस्थ होंगे और आज की वीडियो हम दिखाएंगे आप लोग को दिक्कत होता है कमेंड में आता है कि ब्यारा पेसी का जो ड्राइंग होती है हम लोग इस्टारेशन करने जाते हैं तो बहुत सारी कंफ्यूजन होती है कि हम ब्यारा पेसी का जो ड्राइंग होता है और हम समझ नहीं पाते क्योंकि हमारे माइंड में चलता हाफ क्वाटर से वन एट थाइट वन वन फाइट इसको उसमें में लिखा रहता है आज हम जाने हैंगा कि कापर पाइट में में क्या होता है और इंच में क्या होता है पूरी जनकारी आज आपको मिलेगी आप वीडियों बने रहिए गा तो साइनली जाइज आपको हम ले चलते हैं सिस्टम पर बोड पर हम समझाएंगे कि कि प्रस्ट Пер व्यारएप एसी का पाइपिंग साइज अम में कैसे जानते हम जैसे विज्प हो हें विजारवीओ कोई KCO, हम उसको जानेंगे कि कैसे होता है, उसको इंच में और थिंकस में क्या जानते हैं, तो हम पहले से आप देख सकते हैं, यह हम नोट किये हुए हैं, आपको हम बारकी से समझाएंगे, ध्यान से समझाएंगे, आप देख सकते हैं, हम लोग इसको quarter pipe बोलते हैं, इसको quarter pipe बोल आए और ठीड का पाइप का बात करते हैं आप देख सकते हैं आप हम लोग का आप सर्फ कशेट एसी में या ड़क्टी विल एसी में जो पार चार टन तक होता है तो इसमें यहीं पाइप 3.8 होती है इसको एम इम में बात करें कि तो 9.5 तू एम इम का यह होता है और हम लोग फिर एक 3.8 के बाद हाप का पाइप होता जैसे आप दिखते होंगे एक टन तरन के हाप बड़क्ट दूख सकते हैं में बात करेंगे तो वन पॉइंट 12.7 में ही होता है यह हमारी पाइप आउसके बाद हम लोग उसी चैसे दो टन धाई टन तीन तक में हम लोग लगाते हैं 58 होता है 58 के साथ 38 का पाइप लगाते हैं तो हमारी 58 होता है सब मकैनिक के पता होता के 58 है और एम में लिखा रहा था लोग समझ नहीं पाते हैं एम में 58 कितना हैगा तो ड्राइंग में एम में लिखा रहा था उसमें 15.88 एम लिखा रहा हैगा तो हम जान जाएंगे वन फ़न एम में लिखा रहा था ड्राइंग पर फिर हम बात करेंगे 3-4 3-4 कितने मकेनिक लोग बोलते हैं कितने लोग 6-8 बोलते हैं यह दोनों पाइप एक ही होता है या तो 6-8 बोले या तो 3-4 बोले इसको एम में हम बात करेंगे तो 19.5 mm होता है और इसकी 6.8 के बाद आता है 7.8, 7.8 का pipe आप देख सकते हैं, 7.8 का pipe जैसे हम लोग 11 टन का deductible लगा रहे हैं या 8 टन का deductible लगा रहे हैं, तो उसमें 7.8 pipe यूज होता है, 7.8 के साथ हाप का pipe यूज होता है, तो हम लोग 7.8 जानते हैं, IMM में बात करें तो इस इसका यूज होता है 7.8 का 22.22 mm, आप देख सकते हैं, 22.22 mm, पचीज 7.8 के बात पाइप आता है 25 mm, उसको 118 लोग बोलते हैं, केतने लोग पचीज 16 लोग बोलते हैं, इसको 118 के नाम से जानते हैं, लेकिन वो pipe 118 2 होती है, एक 18 mm की होती है, और एक 25 mm की होती है, जैसे आप support को खुब वह समवें अथा मदलॉट paling देखें हैं एक पचीश सब्सकों क्लेंद कि concept कल तौ स्कूर थे थो दो कि पडिस से जबी होता है मोलता है जो जो सिंकज भाला होता हो्ता 28 में बोलते हैं तीन में 31.8 mm का होता है हो mm में 31.8 लिखा तब जानेंगे 138 है 158 भी आता है अगर 1158 होता है तो उसको जानेंग 38 mm इससे मोटा भी आता है 38 mm, 43 mm, पाइप और मोटी आती है तो अक्सर हम लोग जो ज़्यादा यूज में होती है अक्सर साइडों पर हमारे यही सारी पाइप लिखे रहता है आप इसका स्क्रीन साट लेना चाहते है तो इसक्रीन साट ले लेजिए वाकि हम थिम्मल पर देखे होंगे हमें लगाया हुए है फोटो आप इसको नोट कर लेंगे तो दिक्कत नहीं होगा आपको वीडियो अच्छा लगए तो लाइक कर दिए शेयर कर दिए सस्क्राइब कर दिए और इस तरह का वीडियो देखने के लिए क्योंकि हमारी मिनाथ आपको एक एक चीज नहीं पता आ अच्छी जम बताएंगे बार की बार की से बताएंगे आप में में जान गए आपको वीडियो अच्छा लगए तो लाइक करिए शेयर के सब्सक्राइब करिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं तब तक बाई बाई गाईज